हलो फ्रेंड्स वेल्कम टू मैं चैनल स्वागत है आपका मेरे चैनल पे मैं हरुभी पटिल बात करूँगा आपसे सूडियो में वंसान क्रेम एवं मातावाण के संबन्द में और अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा और बेल आइकन को पर दबाना मत भूलेगा जिससे के आपको नई वीडियो की नोटिफिकेशन समय से मिलती रहे है और ये सब भी प्रस्न किसी ना किसी पर इच्छा म में आए हुए हैं और बहुत ही महत्य पौन है और अगर आपने पहले के बालवाज के वीडियो नहीं देखीए तो आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्समे आप वहाँ से प्लेलिस्ट में जाकर जो है जो भी वीडियो देखना चाते हैं देख सकते हैं तो सुरू करते हैं अपना वीडियो, हमारा पहला प्रस्ण है, सामान पुर्ष में XY गुर्षूत्र होते हैं, जब कि सामान महला में कौन से गुर्षूत्र होते हैं, तो सामान महला में जो है XX गुर्षूत्र होते हैं, इसलिए इसका आप्षन ए सही है अगला प्रस्ने बालक का विकास अनुवान सिक्ता तथा वातावरण का गोडन फल है तो ये कतन किसका है ये कतन है आपका वुडवर्थ का इसलिए इसका अप्षन भी सही है पुड़वर्द ने कहा है कि बालक का विकास अनुवान सिक्ता था वाता वरण का गोडन फल है अगला प्रस्ने निम्न में से कौन सा जन्म जात वैक्तिक गुणों का योग फल है तो देखे जो है वंसानक्रम जो है वो जनमजात वैक्तिक गुणों का योगफल है इसलिए इसका आप्षन सी सही है अगला प्रशने मनुस्व की बुद्धी आगे की पीडियों से संक्रमित होती है किसका कार इस जन्मजात योगता के विकास के लिए उप्युक्त परिस्थियों का निर्मार करना है तो मतलब ऐसी परिस्थियों का निर्मार करना किसका कार होता है मनुस्य की बुद्धी आगे के पीडियों से संक्रिवित होती है तो इस प्रकार की जर्मजात यूगता के विकास के लिए कौन सी परिस्थित उत्तरदाई है तो इसके लिए उत्तरदाई है वातावरण इसलिए इसका आफसन C सही है अगला प्रस्न है निंबन में से कौन सा कथन सही नहीं है पहला कथन है माना वंसान उक्रम माता पिता से संतानों में गुड़ों का संचरण है तो देखें सभी कथन जो है वो वंसान उक्रम के लिए प्रोग किया गए है तो आपका देखिए वंसानुगरम क्या होता है माता विजह संतानों में गुड़ों का जाना जो होता है वो वंसानुगरम है इसलिए पहला आप्सन इसका सही है दूसरा है विकास प्राणी और उसके पर्रावन की अंतर क्रिया का परिडाम है तो ये भी सही है आपका आप्षन अगला है वंसान उक्रम व्यक्त की जन्मजात विशेस्ताओं का सोधन है तो ये कथन जो आपका वो सही नहीं है इसलिए प्रशन के अनुसार आपका आप्षन C सही होगा अगला प्रस्ण वंसान अकृम वेक्त की जन्मजात विषेस्ताओं का पूर्ण योग है ये कहा है B and ज्घाने इसलिए इसका अप्षन B सह है अगला है रूसों के सिच्छक सम्बंधी विचार किस पुस्तक में मिलते हैं तो ये मिलते हैं Emile में Emile पुस्तक में जो है सिच्छक संबन्दी विचार या सिच्छा संबन्दी विचार जो है रूसो की पुस्तक Emil है इसमें मिलते हैं इसलिए इसका अफ्टेन 20 हाई है अगला प्रस्निंट Democracy और Education पुस्तक किसकी है तो ये है John D.V की इसलिए इसका option D सही है अगला प्रिषने वर्डान्दता कैसा रोग है तो जो वर्डान्दता है वो वन्सान उक्रम रोग है इसलिए इसका option A सही है अगला है वर्डान्दता में व्यक्ति लालवा हरा रंग में भेद नहीं कर सकता इसे कौन सा दोस कहा जाता है तो इसे कहा जाता है प्रोटीन दोस इसलिए इसका option C सही है अगला प्रश्णे मेरा बहुती महत्पूर्ण परिवासा है ये मनुस स्वतंत्र पैदा होता है किन्तू वह बाद में सब और से जंजीरों में बांध दिया जाता है तो ये कथन है रूसो का इसलिए इसका option B सही है इसको कैसे आद कर सकते है कि मनुस से स्वतंत्र पैदा होता है किन्तू बाद में सब और से रस्षी में बांध दिया जाता है रस्षी रूसो को जो है आप रस्षी से कनेट करके option में टिक कर सकते हैं कभी भी आपको मिल जाता है तो इसलिए इसका option B सही है अगला है मनुस में चोट लगने या कट जाने पर रुधिर स्राव बंद नहीं होता कौन सी बिमारी होगी है तो ये है हीमोफीलिया, हीमोफीलिया जो रोग है वो वंसान क्रम वाला रोग है और इसमें अगर चोट लग जाती है तो रत बहना बंद नहीं होता इसलिए इसका आप्शन C सही है अगला प्रस्ण है हमारा ब्रूण में कितने क्रोमोसोंस होते हैं? तो ब्रूण में होते हैं तेज जोड़ी इसलिए इसका आप्शन B सही है अगला प्रस्ण है सारवदिक उप्यूक्त जीवित शर्वाइवल आप्दा फिटेस्ट रहता है का सिद्धान्थ है मतलब जो सबसे उप्यूक्त है वही जीवित रहेगा बाकि सब खतम हो जाएगे तो यह सिद्धान्थ कहका किसका है सर्वाइवल आप्दा फिटेस्ट तो यह है डार्विन का इसलिए इसका आप्शन C सही है अगला प्रस्ण है निम्न में से कौन सा एक सही क्रम है एक सही क्रम है तो मैं आपको बता दूँ सबसे पहले अंडाड़ू सुक्राड़ू मिलते हैं उसके बाद युगमनस का निर्माड़ होता है फिर बनता है आपका ब्लास्टो सिस्ट इसलिए इसका आप्शन D सही होगा बाकि जो आपके आप्शन है वो गलत है और इसको जाद कर लिए रट लिए इन कोश्चनों को अगला प्रस्ने मारा वह अवस्था जो कि माता के 21 गुर्शूत्र जोड़के अलग ना हो पाने के कारण होती है कहलाती है तो ये कहलाती है डाउन सिंड्रोम इसलिए इसका आप्शन ए सही है अगला प्रस्ने जब माता पिता के बच्चे उसके विब्रीद उसे स्थाव को दर्शाते हैं तो कौन सा नियम होगा तो आपका ये नियम होगा प्रत्या गमन का नियम इसलिए इसका आप्शन सी सही है अगला प्रस्ने मारा विकासवादी सिद्धान्द का समर्थक कौन है तो विकासवादी सिद्धान्द का समर्थक है लैमार्क जी है विकासवादी सिद्धान्द के समर्थक इसलिए इसका आप्शन ए सही होगा लहमार्ग जी ने विकासवादी सिद्धान्द का समर्थन किया है अगला प्रस्ने वनसान उगत सिद्धान्द के जनक कौन है तो ये हैं मेंडल इसलिए इसका आप्षन भी सही है अंतिम प्रस्ने वीडियो का वाडांद रोगी किन रंगों की पहचान नहीं कर पाता है तो अभी एक प्रस्न पहले ही हो चुका है कि वाडांद रोगी जो होता है वो लाल और हरे रंगों में पहचान नहीं कर पाता है इसलिए इसका आप्षन आपका भी सही होगा तो थैंक्यू फ्रैंट्स मेरा वीडियों उपे कतम होता है और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लिस लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें और अगर आपको कई confusion होती हो तो आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं कि सर्व मुझे ये question संबज में नहीं या तो मैं आपको बता दूँगा तो thank you friends मेरे चैनल बनाने के लिए आपका बहुत धन्वा प्लिख स्वेड़िए सोने कैरे खाल मैं हो सड़ मैं आपके लिए का जए अगर कान रिए बता सूल झाल झाल